हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करते हो आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटर मशरूम। तो जो कि हमने मटर मशरूम देखिए बना के बिल्कुल ही रेडी कर रहे हैं गर्मा गर्म। तो ये अगर मटर मशरूम आपको बनानी है तो चलिए आपको पूरी रेसिपी हम बताते हैं। इतनी स्वादिष्ट, इतनी यम्मी कि आप मटर पनीर खाना भूल जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते देखते हैं हम मटर मशरूम बनाने के लिए सबसे पहले क्या है। और आप सबको Annu ki Rasoi में स्वागत है। तो चलिए देखते हैं, आज ये रहा हरी मटर। हमने ये हरी मटर को छील लिया, कम से कम अढ़ाई सौ ग्राम छिली हुई मटर है। ये एक टमाटर है, बारीक चॉप किए हुए प्याज है हमारे, दो बारीक कटी चॉप किए हुए प्याज है ये हमारे। और ये रहा मशरूम, ये अढ़ाई सौ ग्राम हमारे मशरूम है पैकेट में ये। और ये अदरक लहसुन है जिसको हम पेस्ट बनाएँगे। चलिए मशरूम काट को हम आपको दिखाते हैं। और ये इतनी टेस्टी बनती है ना कि आप भी बोलेंगे कि हाँ एक बार बनाएँगे और बार बार बनाने का दिल करेगा। तो चलिए आपको आज इसकी रेसिपी हम आपको लिए फिर से एक नई रेसिपी लेकर आए हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक भी करके कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। देखिए अब हम इसको छोटे छोटे टुकड़े टुकड़े पीस काट लेंगे बढ़िया तरह से और इसको धो लेंगे। सारे हमने पीसेस काट लिए। ये जो काले काले हैं ना, तो आप इसको अच्छी तरह से चाकू के सहारे निकाल लीजिएगा। हमने तेल गरम किए हैं, दो से तीन चम्मच तेल गरम करके इसमें अच्छे से भून लेंगे हम, बिल्कुल तेज़ आंच पे ही भून लेंगे। और ये ना पानी पानी मतलब इसमें से निकलते हैं, पानी छोड़ते हैं, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लेना कि ये मतलब पानी छोड़ रहा तो ये हमारे लाल कैसे होंगे, ये बिल्कुल लाल नहीं होती, ये सॉफ्ट हो जाते हैं, देख सकते हैं आप। फिर सब इसको निकाल लेंगे अच्छा तरह से। अब इसी का इसी कढ़ाई में दो चम्मच फिर तेल डालें, डालें मेथी डाले डाले हमने कुछ जीरे डाले हैं, तेज़पात, एक सूखी मिर्च। अच्छे से चटक जाने के बाद हमने डाले हैं प्याज और प्याज को अच्छे तरह से हम भून लेंगे। तो, तो चलिए हम टमाटर को भी कट कर लेते हैं अच्छे तरह से, इसको भी बारीक बारीक काट लेंगे। हमारे प्याज भून गए, इसमें डालेंगे टमाटर, हल्दी पाउडर, जीरा, धनिया और मिर्च का ये जो पाउडर है मिक्स हमने मसाला हमेशा रखते हैं, लाल लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक। आप मिर्च आप जैसे खाते हो उस हिसाब से मिर्च ऐड कर लीजिएगा। ये लहसुन अदरक का पेस्ट है हमारे।
और हल्के पानी देकर इसको मीडियम आंच पे बढ़िया से भून लेंगे कि हमारा मसाला बढ़िया से भून जाए। अब इसमें देखिए पूरा मसाला हमारा भुना नहीं है, हाँ आधी मसाले भून दें तो इसमें ऐड कर दिया हमने मटर। फिर हल्के से पानी ऐड कर दिया कि हमारे मसाले जले ना और हम इस मटर को भी पकाने की इसी में कोशिश करेंगे। और आधी मसाला भूनने के बाद हमने इसमें डाले हैं मीट मसाला। जी हाँ, इसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। मैंने आधी चम्मच इसमें मीट मसाला ऐड किया। अगर आप मीट मसाला नहीं है तो आप मटर पनीर मसाले जो आते हैं वो ऐड कर लीजिए या सब्जी मसाला। अगर आप ना भी ऐड करें तो नॉर्मल जो सब मैंने मसाला डाला है आप उससे भी बना सकते हैं। तो आप बिल्कुल घर के सामान से आप बहुत ही टेस्टी बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बना सकते हैं। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। हम देख रहे हैं मटर हमारे पके हैं कि नहीं। इसको हमने ढक ढक कर बिल्कुल कम आंच पे हमने इसको पका लिया है मटर को भी। और अब इसमें ऐड करेंगे पानी, जितना हमें ग्रेवी चाहिए उतना ही हम पानी रखेंगे, क्योंकि हम ज़्यादा इसको उबाल नहीं लाएँगे। एक दो बाल में हमारी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी, क्योंकि मैं सारे पके पड़े हैं। तो देखिए इसमें हम कुछ धनिया पाउडर, सॉरी धनिया पत्ते हमने ऐड कर दिए हैं कि इसकी खुशबू थोड़ी अच्छे से आ जाए इसके अंदर। अब इसमें ऐड करेंगे मशरूम और इसको अच्छे से मिला लें। हम गरम मसाला इसमें ऐड इसलिए नहीं किए क्योंकि आप अगर मीट मसाला वगैरह नहीं डालते तो अगर आपके पास गरम मसाला तो इसमें लास्ट में गरम मसाला ऐड कर लीजिएगा। पर हमारे मीट मसाले में ही सारे मसाले आ जाते हैं, तो इसके कारण हम उसको गरम मसाले को ऐड नहीं किए हैं। इसको ढक देते हैं और मीडियम आंच पर ढक ढक देखेंगे इसके कैसे ग्रेवी हमारे अच्छे से एक दो उबाल आने के बाद पाँच मिनट तक इसको हम बढ़िया से पका लेंगे। और पाँच मिनट बाद हमारे सब्जी ये बनकर गर्मा गर्म रेडी हो गया है। तो चलिए हम इसको देखते हैं, निकाल कर आपको दिखाते हैं। और इसमें डाल दिए हम अपने धनिया धनिया। और ये गर्मा गर्म हमारी मटर मशरूम रेडी हो गई है। अगर आपको ये मटर मशरूम बनानी है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा please. Thank you so much आपको पूरी वीडियो देखने के लिए।